नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पूर्वी शुक्ला और आप देख रहे हैं boldsky. लोक मान्यता है कि कौए में अद्भुत शक्ति होती है। कर्कश आवाज के कारण कौए को अपशगुन पक्षी माना जाता है। कौए को शास्त्रों में यम का दूत भी बताया गया है। माना जाता है कि कौआ यमलोक में जाकर पृथ्वीवासियों के विषय में यमराज को जानकारी देता है। ये आने वाले समय को पहले से जान लेता है। इसलिए दोस्तों, पीढ़ी दर पीढ़ी कौए के शुभ और अशुभ शगुन पर चर्चा होती रही है। शकुन शास्त्र में भी कौए से जुड़ी कुछ बातों का उल्लेख किया गया है। आइए जानते हैं कि कौए के किस तरह के व्यवहार को शुभ और अशुभ शगुन के रूप में जाना जाता है। ऐसी मान्यता है कि कौए का झुंड आकर घर की छत पर शोर करे और आपस में लड़ने लगे तो ये संकेत है घर के मालिक पर संकट आने का। दोपहर से पहले यदि पेड़ पर बैठे कौए का स्वर पूर्व या उत्तर दिशा से सुनाई दे तो ये संकेत है कि दिन में लाभ रहेगा। साथ ही ये स्त्री सुख का भी संकेत माना जाता है। घर की छत पर आकर कौआ अगर दक्षिण की ओर मुंह करके बोले तो ये अशुभ संकेत माना जाता है। इससे घर में किसी को मृत्यु तुल कष्ट का सामना करना पड़ता है। कहीं जा रहे हों और रास्ते में कौआ किसी बर्तन में पानी पीते हुए दिख जाए तो ये संकेत है कि धन लाभ मिलेगा, जिस काम से जा रहे हैं उसमें सफलता मिलेगी। कौआ अगर मुंह में रोटी या मांस का टुकड़ा लिए नजर आए तो ये संकेत है कि आपकी कोई बड़ी इच्छा पूरी होगी। कौआ अगर शरीर पर बीट कर दे तो ये माना जाता है कि शारीरिक और मानसिक पीड़ा का सामना करना पड़ सकता है। इसी तरह कौए का किसी भी व्यक्ति के सिर के ऊपर आकर बैठना अच्छा शगुन नहीं माना जाता है। इससे रोग एवं धन की हानि होती है। सुबह के समय कौआ उड़ता हुआ आकर पांव से स्पर्श कर जाए तो ये बड़ा ही शुभ शगुन होता है। इससे जीवन में उन्नति मिलती है। चलिए बात करते हैं अब आखिरी संकेत की। सुबह सोकर उठें और देखें कि घर पर आकर कौआ कांव कांव की रट लगा रहा है तो ये संकेत है आपके घर कोई मेहमान आने वाला है। तो इस तरह अगर आपने भी कौए की इन गतिविधियों पर ध्यान दिया है तो इनके मतलब अब आप जान गए होंगे। फिलहाल के लिए बस इतना ही। आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। lifestyle से जुड़ी और अपडेट्स के लिए देखते रहिए boldsky.